दिख रही है। नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, IBPS PO का आपका रिजल्ट जो है वो घोषित हो चुका है, जैसा कि आप सभी ने देखा होगा। आईबीपीएस की जो कट ऑफ आई है आपका क्लर्क के लिए और आपका PO के लिए, आज हम इस वीडियो पर चर्चा करेंगे। और जो बच्चे, जो विद्यार्थी 2023-24 के लिए, भविष्य के लिए IBPS PO की तैयारी करना चाहते हैं, क्लर्क की तैयारी करना चाहते हैं, तो उन्हें कितना टारगेट लेकर चलना है, उन्हें किस प्रकार से आपका जो है कट ऑफ को बनाकर चलना है कि भाई इतने तो हमारे पास आने ही चाहिए, उन सभी आपकी विषयों की आज चर्चा इस वीडियो पर करेंगे। उम्मीद करता हूं आप वीडियो अंत तक देखेंगे और यदि चैनल पर पहली बार उपस्थित हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है, देखिए अगर दोस्तों हम बात करें आईबीपीएस की, तो आईबीपीएस के अंतर्गत जो आपका रिजल्ट है, उस रिजल्ट में अगर सबसे पहले हम PO की बात करें तो PO के लिए आपका अगर आप देखें तो मैक्सिमम और मिनिमम स्कोरिंग जो मार्क्स है वो डिफाइन किए गए हैं। भाई अगर जनरल की बात की जाए तो आप तो देखिए, आप जनरल को लेकर चलिएगा, क्योंकि भाई जो आपके कोटा है या रिजर्वेशंस जो हैं उनको आप बाद में देखिए, क्योंकि जब तैयारी आप करते हैं तो कोशिश करिए कि फुल एंड फाइनल करिए, है ना। क्योंकि अगर आप शुरू से ही ये समझ लेंगे कि भाई रिजर्वेशन में इतनी जा रही है तो मैं इतने लेकर चलूं, तो उससे आप जो है अपनी फुल कैपेबिलिटी में नहीं पहुंच पाएंगे। और इसीलिए आप प्रयास करें कि जो जनरल की आपकी जो है, इस जनरल की जो आपकी निर्धारित की गई है, आप उसके अनुसार जो है काम करने का प्रयास करें। जनरल का जो मैक्सिमम नंबर PO के लिए है वो 57.62 है। कितना है? 57.62 है। और मिनिमम जो मार्क्स है वो 43.47 है। ठीक है, ये PO का बता रहा हूं मैं, जो इस बार अभी रिजल्ट आपका आया है 2022-23 वाला, उसके रिजल्ट की हम चर्चा कर रहे हैं। और उसमें PO के अंतर्गत जो है वो जो आपकी कट ऑफ जा रही है, ऑफिशियली जो गई है, वो आपकी जो है 57.62 जनरल के लिए है और आपका जो है मैक्सिमम है ये मार्क्स और मिनिमम है आपका आपका 43.47। ये तो क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स है। ठीक है, अब अगर बात करें एससी की तो एससी की 48.98 है, मिनिमम 38.02 है। एसटी का 47.09 है और आपका मिनिमम मार्क्स 36.24 है। ओबीसी के लिए 51.16 है और आपका जो है मिनिमम 41.38 है। ईडब्ल्यूएस का 49.24, 41.76 मिनिमम मार्क्स है। जनरल का हो ही गया। ओसी 43.73, वीआई आपका जो है 47.60, एचआई 52.76, 45.76, ये किसका है, मैक्सिमम स्कोर है। ये आपके इन कैटेगरीज के मिनिमम की देखी जाए तो 43.47, 24, 35, 37, 22। और इन सभी को देखकर आपको क्या समझ में आ रहा है, इन सभी में सबसे बड़ी बात अगर देखी जाए तो अगर हम मिनिमम की तरफ जाएं, एकदम मिनिमम की तरफ, तो एकदम मिनिमम जो है वो 22.80 गया है वो आईडी के लिए। ठीक है, उसके बाद अगर देखा जाए तो सेकंड नंबर पर 24 गया है ओसी के लिए, उसके बाद की अगर बात की जाए तो आपका 36 गया है एसटी के लिए, फिर 38 गया है आपका जो है एससी के लिए। उसके बाद आपका अगर आप देखोगे ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में तो कोई ज्यादा बड़ा अंतर है नहीं, 38 46 के आसपास है, पॉइंट में आपका डिफरेंस आया है, है ना, और जनरल का 43 है ही। तो आप कोशिश करें, आपको ये टारगेट लेकर चलना है कि भाई अगर PO बनना है बैंक में, और अगली बार हम इसी विषय पर चर्चा करें आपके रिजल्ट को लेकर कि हाँ भाई इतना आपके रिजल्ट अब में मार्क्स आए हैं तो आपको इतना टारगेट लेकर चलना पड़ेगा। अब क्योंकि क्लर्क का भी रिजल्ट आया है और आपका स्टेट वाइज उसका रिजल्ट आया है, तो एक बार जो है छोटी आपकी जो कट ऑफ है स्टेट वाइज वो देख लेते हैं। भाई जो क्लर्क का है उसकी अगर बात करें तो ये हम जनरल की कट ऑफ लेकर चल रहे हैं, बाकी आपका जो है जनरल और ओबीसी में अगर आप बैंकिंग सिस्टम में देखें तो ज्यादा से ज्यादा एक या दो नंबर का डिफरेंस आता है, उससे ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है। तो ये क्लर्क का है। क्लर्क की अगर बात की जाए तो आपका जो है 34.88 गई है अंडमान निकोबार द्वीप की। अभी 100 नंबर लेकर हम चल रहे हैं, है ना, अभी 200 लेकर नहीं चल रहे हैं क्योंकि अभी आपका जो है कट ऑफ आई है, अभी रिजल्ट हुआ है, अभी बहुत सारी चीजें बाकी हैं, प्रोसेस अभी बाकी है बहुत सारी। तो आपका जो है अगर देखा जाए तो अंडमान का ये मिनिमम मार्क्स बता रहा हूं मैं, ठीक है, क्वालिफाइंग मार्क्स है आपके क्लर्क के लिए कि भाई इतना तो होना ही चाहिए, वरना इसके नीचे अगर आपके मार्क्स हैं तो, तो आप बाहर हो ही जाएंगे। तो अंडमान के आपके 34.88 है मिनिमम आपका किसके लिए, क्लर्क के लिए। आंध्र प्रदेश का 41.13, अरुणाचल प्रदेश का 36.13, असम का 39.50, बिहार का 42.25, मतलब बिहार का ज्यादा गया है। बाकी सबका अगर आप देखो 34, 36, 39, 41, ये 42 चला गया बिहार का, है ना। भाई बिहार में पढ़े लिखे लोग कुछ ज्यादा है, उनकी संख्या ज्यादा और इसीलिए वहां की कट ऑफ सीधी सी बात है वो जाएगी ही। 40.13 आपकी चंडीगढ़ की है, 40.63 आपका छत्तीसगढ़ है, दादर नागर हवेली 31.38, 44.75 आपका जो है दिल्ली की है, गोवा की 38.13 है, है ना, ये आपके स्टेट है। देखें गुजरात की अगर बात करें तो गुजरात की चालीस दशमलव पचहत्तर है, हरियाणा की तिरालीस है, हिमाचल की 42 है, जम्मू कश्मीर ये आपका जो है हरियाणा गया, मतलब बयालीस तो लास्ट था आपका बिहार वाला, तो ये उससे थोड़ा ऊपर चला गया हरियाणा 43, जम्मू कश्मीर इकतालीस है, झारखंड बयालीस, कर्नाटका 39.75, केरला 43.13, तो अभी ये हाइट में चला गया आप केरला। लद्दाख 28 है, लक्षद्वीप 25 और आपका मध्य प्रदेश 42। ये आपकी क्लर्क की है, मिनिमम आपके मार्क्स हैं, है ना। महाराष्ट्र देखा जाए 39, मणिपुर 38, मेघालय 33, मिजोरम 31, नागालैंड 36, ओडिशा 42 और आपका पौंडीचेरी जो है वो 39, ठीक। इसके बाद करें पंजाब 45, मतलब सबसे हाईएस्ट किसके गए हैं क्लर्क में अगर देखा जाए तो ये मिनिमम मार्क्स पंजाब के लिए कितने बने हैं 45.25 है। फिर राजस्थान 42, सिक्किम 36, तमिलनाडु 41, त्रिपुरा 38, 41 यूपी के लिए, उत्तराखंड के लिए 41 और वेस्ट बंगाल के लिए 43। तो अगर देखा जाए तो ये आपके क्लर्क के लिए क्या है, ये मिनिमम मार्क्स है, और जो हमने PO का देखा वो मिनिमम और मैक्सिमम मार्क्स दोनों था। ये 2022-23 का जो रिजल्ट आया है उससे संबंधित है। अब 23-24 में जो PO की तैयारी कर रहे हैं वो समझ लें कि अगर वो इस तरह से अगर क्लर्क का फॉर्म भर रहे हैं, स्टेट वाइज भर रहे हैं, तो उनके स्टेट में क्या कट ऑफ जा रही है और उन्हें किस तरह से प्रिपरेशन करनी चाहिए। अगर वो PO की तैयारी कर रहे हैं तो वो जिस भी कैटेगरी में है, किसी भी कैटेगरी में हो, अगर तैयारी प्रारंभ कर रहे हैं तो जनरल का टारगेट लेकर चलें विच इज 57, ठीक है, संतावन। तो मतलब एक प्रकार से अगर देखा जाए तो आपको अगर अपना सिलेक्शन चाहिए तो 200 में आपके 100 तो आने ही चाहिए, ठीक है, ये मस्ट है, कंपलसरी है, इससे कम नहीं हो सकता है, इतना तो टारगेट आपको लेकर चलना पड़ेगा। तो चलिए आगे की चर्चाओं को अगली वीडियो में संपन्न करेंगे। आप अगर तैयारी प्रारंभ कर चुके हैं तो बहुत बहुत शुभकामनाएं dignity की तरफ से। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो। धन्यवाद।